प्रफिजर देखने को मिला है यहां पर वीडियो का जो पीछे का बेक्राउंड वह भी डिफरेंट लग रहा है क्योंकि यह गाना बिल्कुल डिफरेंट ही होने वाला है और यह चीज़ अनि पाजी ने एक बार फिर साबित कर दे कि वो कभी भी एक जैसे गाने नहीं बनाते उनका पिछले गाने से आने वाले गानों का कोई भी लेना देना नहीं होता उनके लिरिक्स भी डिफरेंट होते हैं सब गानों के म्यूजिक, कमपोजिशन, एड़ उनके वीडियो के वीएफेक्स, जो भी उनका बेक्डाउंड वगेरा सब कुछ यहां पर डिफरेंट, स् सुरू से ही डिफरेंट करते हैं, अब एक उर चीज में आपको बदा देता हूं कि हनी पाजी का जैसे गाना है, हनी पाजी ने यहाँ पर एक पार फिर ट्रस्ट जताया है, गिल एंड रोनी पर क्योंकि गिल एंड रोनी के लिए, तो हनी पाजी ने बोर टाइम बाद ऐसा किया है कि किसे आटिस्ट पर इतना ट्रस्ट जता रहे हैं, तो यहाँ पर रहानी पाजी ने एक बार फिर बेसा ही किया है, गिल एंड रोनी पर ट्रस्ट जता है, उनका ही कंपोजिशन, उनका ही लिरिक्स, एंड जैमित का म्यूजिक, और हनी 3.0 एल्बम का यह गाना होग किया है कि बहुत जल्द करके उनका एक गाना आने फाला है, तो यह सारी चीज़े यहाँ पर आने वाले टाइम में, हिपप जगत में होने वाले, म्यूजिक जगत में होने वाली, तो आनी फैन्स हो, तो कितने एकसाइटेड हो, इस टीजर के लिए कमेंट बोक्स में जरू कि ने, बागी मिलते हैं एक वीडियो आज के लिए इतना है, ता लव यू जैड एन जै बारत!